हेलो सो मेरा नाम विजय। दोस्तों ये मेरे पास में इंडिया में बिकने वाले टॉप सेलिंग memory cards या फिर आप बोल रहे हैं micro S D cards. यहाँ पे आज इस वीडियो में इन्हीं की स्पीड, ड्यूरेबिलिटी और प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो को देखते हुए यहाँ पे मैं रैंक करूंगा इनको फ्रॉम वन टू फाइव। कौन सा बेस्ट रहेगा आपके Smartphone के लिए, कौन सा है D S L R के लिए और कौन सा है ड्रोन्स के लिए, सारी चीजों के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। और वीडियो के एंड तक आपको मालूम चल जाएगा कि ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी टू और ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आपको इनमें से कौन सा मेमोरी कार्ड पिक करना चाहिए अपने लिए, जिसके लिए वीडियो में एकदम एंड तक बने रहिएगा। And having said that, let's get started. सबसे पहले दोस्तों बेसिक्स समझ लेते हैं memory cards के, ताकि आप बेटर नॉलेज के साथ डिसाइड कर पाए आपको कौन सा लेना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मेमोरी कार्ड की ना कैटेगरी होती है, जैसे कि micro S D H C, micro S D X C. तो एच सी का मतलब होता है micro S D high capacity. ये up to thirty two G B तक, तक के memory cards में लिखे रहते हैं। जैसे कि ये मेरे पास में एक थर्टी टू जी बी वाला मेमोरी कार्ड है, इसके ऊपर आप देख सकते हैं micro S D H C लिखा रहेगा, मतलब हाई कैपेसिटी। और उसके ऊपर सिक्सटी फोर जी बी से लेके दो टी बी तक यहाँ पे micro S D X C लिखा रहेगा, जैसे कि इस वाले में लिखा हुआ है एक्स सी मतलब एक्सट्रीम कैपेसिटी। और दो टी बी के ऊपर जो जाएंगे उनमें यहाँ पे micro S D U C लिखा रहेगा, मतलब अल्ट्रा कैपेसिटी। उसके बाद दोस्तों मेमोरी कार्ड की क्लास आ जाती है। आपने बहुत बार memory cards के ऊपर लिखा हुआ देखा रहेगा, यहाँ पे class four, class five, class ten, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है क्लास टेन। वैसे जितने भी memory cards मैंने इस वीडियो में लिखे हैं सारे क्लास टेन है, because इससे नीचे के आजकल स्टैंडर्ड के बाहर है। क्लास टेन मतलब मिनिमम जो राइट स्पीड रहेगी ना वो आपकी टेन एम बी पर सेकंड आएगी ही आएगी मेमोरी कार्ड में। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे नीचे वाले क्लास के मैं आपको रेकमेंड भी नहीं करूंगा लेना। अब दोस्तों ये जितने ही memory cards है ना, मैं इन सबको अभी अनबॉक्स करूंगा और रियल लाइफ में भी टेस्ट करेंगे, तो ये मत सोचना कि मतलब मैं बस बॉक्स दिखा के वीडियो एंड कर दूंगा। यहाँ पे दोस्तों उसके बाद बात करते हैं दूसरे बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर की, जो कि है यू एच एस स्पीड। जैसे कि इस वाले कार्ड में लिखा हुआ है यहाँ पे यू एच एस वन, तो यू एच एस वन मतलब जो यू एच एस स्पीड निकल के आएगी वो यहाँ पे आ, निकल के आएगी टेन एम बी पर सेकंड की इस वाले कार्ड के साथ में। यू एच एस थ्री के भी आते हैं यहाँ पे मेमोरी कार्ड, जो कि thirty M B write speed यहाँ पे आपको प्रॉमिस करते हैं। उसके बाद दोस्तों वीडियो क्लास स्पीड निकल के आती है, जो कि यहाँ पे आपने मेमोरी कार्ड्स के ऊपर रेटिंग देखी होगी V thirty, V ten, V ninety करके। इसका मतलब होता है वीडियो क्लास स्पीड। तो मतलब फ़ोन में जैसे कि आप फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आपको वी नाइन्टी चाहिए या we thirty चाहिए। अगर आप फुल एच डी कर रहे हैं तो we ten अच्छे से वर्क कर जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे निकल के आता है एप्लीकेशन परफॉर्मेंस क्लास, जो कि आपने देखा होगा ए टू जैसे इस वाले में लिखा है, किसी में लिखा रहता है ए वन। तो ए वन मतलब एप्लीकेशन लोड करने में यहाँ पे टेन एम बी की स्पीड देगा ये राइट स्पीड, और यहाँ पे ए टू वाले में twenty M B minimum speed देगा। तो ए टू वाले जो होते हैं, अगर आप फोन की एप्लीकेशंस अपनी मेमोरी कार्ड में इंस्टॉल करते हैं वो आपको लेने चाहिए उस केस में। तो इन्हीं सारी चीज़ों को माइंड में रखते हुए यहाँ पे टेस्ट करते हैं कि रियल लाइफ में ये सारे memory cards क्या स्पीड निकाल के दे रहे हैं। दोस्तों सारी memory cards मैंने यहाँ पे टेस्ट कर ली हैं, रिजल्ट्स मेरे पास में यहाँ पे मेरी गंदी सी हैंड राइटिंग में, तो इसको इग्नोर करिएगा।
MacBook Air M one मैंने यूज़ करा यहाँ पे स्पीड टेस्ट करने के लिए, because MacBook की जो एस एस डी की स्पीड है वो बहुत ज़्यादा फास्ट होती है, तो यहाँ पे हमें फेयर कैलकुलेशन मिल जाएगी। ऐसे में नंबर फिफ्थ पे हमारे पास में निकल के आ रहा है यहाँ पे सैंडिस्क का अल्ट्रा मेमोरी कार्ड। यहाँ पे ये वाला दोस्तों इस लिस्ट में सबसे पुराना मेमोरी कार्ड है, मतलब इस वाले मेमोरी कार्ड को I think मैं टू थाउजेंड फिफ्टीन से लेके या सिक्सटीन से लेके देख रहा हूँ, यूज़ भी कर रहा हूँ पर्सनली, और मतलब कमाल का निकल के आ रहा है। उस वक्त ना ज़्यादातर क्लास सिक्स पॉपुलर थी, तो क्लास टेन का ये वन ऑफ the most इकलौता यहाँ पे रीजन हुआ करता था। तो यहाँ पे क्लास टेन हमें देखने के लिए मिल जाती है इस वाले के साथ में। सैंडिस्क यहाँ पे प्रॉमिस करता है one twenty M B per second की स्पीड, और यहाँ पे जो इसने टाइम लिया है ना हमारी one point eight G B की फाइल को ट्रांसफर करने के लिए, वो लिया है सिर्फ थर्टी सेकेंड्स, मतलब unbelievable speed. Even twenty twenty two में ये वाला मेमोरी कार्ड हमें निकाल के दे देता है। यहाँ पे जो एप्लीकेशन क्लास रखा हुआ है वो रखा हुआ है ए वन, आजकल ए थ्री ज्यादा कॉमन हो रहे हैं तो ये थोड़ा सा आउटडेटेड लगता है। यहाँ पे जो यू एच एस क्लास है वो you one है, तो वो भी थोड़ा सा आउटडेटेड लगता है। यहाँ पे जो वीडियो क्लास है, मतलब जो we ten we thirty ऐसे होता है, वो भी थोड़ा सा आउटडेटेड लगता है। We ten है यहाँ पे, we thirty होता तो और ज़्यादा अच्छा होता। वैसे इसका जो प्राइस निकल के आ रहा है वो सबसे कम है इस लिस्ट में, जहाँ पे सिक्सटी फोर जी बी वाले का प्राइस ना सिर्फ फाइव फोर्टी नाइन निकल के आ रहा है इस वाले मेमोरी कार्ड के साथ में। तो ये सिक्योर कर लेता है अपनी fifth position even in twenty twenty two. Number four पे दोस्तों हमारे पास में है सैमसंग का प्रो प्लस मेमोरी कार्ड। यहाँ पे दोस्तों ट्वेंटी ट्वेंटी टू में इसका नया वाला वर्जन आ गया जो कि ब्लू कलर के डिजाइन के साथ में आता है। ये वाला ट्वेंटी सेवनटीन में मैंने परचेस करा था, जैसे कि आप देख सकते हैं थर्टी टू जी बी का ये मेमोरी कार्ड है। मैं अपने सैमसंग गैलेक्सी एस सेवन में इसको यूज करता था, उस समय का one of the fastest memory card था। मैंने यही वाला लिया था because four K support करता था गैलेक्सी एस सेवन, तो यहाँ पे फोर के वीडियोस रिकॉर्ड करने के लिए मैंने ये वाला मेमोरी कार्ड लिया था। यहाँ पे ट्वेंटी टू सेकंड्स के अंदर इस वाले ने one point eight G B की फाइल को ट्रांसफर कर लिया अपने अंदर, तो मतलब बहुत बहुत ज्यादा fast, one of the fastest. लेकिन ये वाला यहाँ पे फोर्थ पोजीशन में इसलिए आता है because इस वाले का जो प्राइस है ना इंडिया में वो बहुत ज्यादा है, थ्री थाउजेंड है for one twenty eight G B अगर अवेलेबल है तो, लेकिन अगर शॉर्टेज है तो छह हज़ार तक का इसका प्राइस रहता है, तभी ये फोर्थ पोजीशन में यहाँ पे आ रहा है। इस वाले में यहाँ पे हमें लेटेस्ट क्लास टेन देखने के लिए मिल जाता है, we thirty video class thirty जो कि लेटेस्ट है, ए टू यहाँ पे मिल जाता है, मतलब एप्लीकेशंस भी इसमें फास्ट लोड होगी और U H S one three को सपोर्ट करता है। तो सारी ही चीजें यहाँ पे इस वाले मेमोरी कार्ड के साथ में आपको लेटेस्ट मिल जाएगी, जो ब्लू वाला अवेलेबल है इंडिया में, जो लेटेस्ट वाला है। अब ये वाला दोस्तों मैं रेकमेंड करूंगा आपको अपने ड्रोन्स के लिए, डी एस एल आर कैमरास के लिए और अपने स्मार्टफोन के लिए। अगर आप फोर के रिकॉर्डिंग स्मार्टफोन में करते हैं और एल्स आप इस वाले को स्किप कर सकते हैं और आगे मैं जो एक ऑप्शन बताऊंगा वो वाला आप चूज कर सकते हैं अपने लिए। ये वाला फोर्थ नंबर पे इसलिए because बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, वैसे वन ऑफ the fastest निकल के आ जाएगा इस वाली लिस्ट में यहाँ पे सैमसंग का प्रो प्लस मेमोरी कार्ड। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमारे पास में निकल के आता है सैंडिस्क का one of the most premium SanDisk Extreme Pro memory card. अब ये वाला इस लिस्ट का सबसे ज्यादा फास्ट मेमोरी कार्ड है, मतलब सबसे कम टाइम लिया है इस वाले ने, ट्वेंटी सेकंड्स का टाइम लिया है। यहाँ पे सैंडिस्क प्रॉमिस करता है कि one seventy M B per second की स्पीड ये वाला आपको प्रोवाइड करा देगा।
इस लिस्ट के अंदर एक सौ सत्तर एम बी पर सेकंड की स्पीड वाला कोई भी memory card नहीं है, तो ये इकलौता memory card है, सबसे फास्टेस्ट memory card है। यहाँ पे थर्ड पोजीशन में इसलिए आ रहा है because इसका प्राइस ना यहाँ पे ज्यादा रखा गया है, one eight four nine for the sixty four G B available है ये वाला। और जो प्राइस टू परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है वो सेकंड वाले से थोड़ा कम निकाल के दे रहा है। सेकंड वाला यहाँ पे आपको बताता हूँ कौन सा है। तो एक्सट्रीम प्रो यहाँ पे सेम सैमसंग के प्रो प्लस जैसे ही class ten, V thirty, A two, U H S one three लेके आ जाता है for one eight four nine with sixty four G B memory capacity. ये वाला अगेन दोस्तों अगर आप फोर के रिकॉर्डिंग करते हैं स्मार्टफोन्स के अंदर तो आप परचेस कर सकते हैं। वैसे तो सेकंड ऑप्शन है उसमें भी आप परचेस कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे इस वाले के साथ आप अपना ड्रोन में यूज कर सकते हैं, Go Pro में यूज कर सकते हैं, D S L R cameras में यूज कर सकते हैं। तो ये वाला उसके लिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे निकल के आ रहा है हमारे पास में सेकंड नंबर वाला, जो कि बहुत बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, वो है यहाँ पे हमारा सैंडिस्क का ही एक्सट्रीम। तो ये नॉन प्रो वर्जन है Sandisk Extreme, लेकिन इस वाले ने भी यहाँ पे सेम ट्वेंटी सेकंड्स के अंदर अपना टास्क कंप्लीट कर लिया, जो कि एक one point eight G B की ह्यूज फाइल थी। एक सौ साठ एम बी पर सेकंड इस वाले के साथ में सैंडिस्क प्रॉमिस कर रहा है, नब्बे एम बी की राइट स्पीड भी प्रॉमिस कर रहा है इस वाले के साथ में, जो कि सेम है प्रो वाले की तरह, तो ज्यादा कुछ ऐसा डिफरेंस निकल के आ नहीं रहा है। और ये वाला भी सेम यहाँ पे class ten, V thirty, A two, यहाँ पे U H S one three भी प्रोवाइड कराया था हमें। और इस वाले का जो प्राइस है दोस्तों सिक्सटी फोर जी बी का, वो बहुत इंटरेस्टिंग है, सिर्फ एट नाइंटी नाइन का ये वाला अवेलेबल है। अब आप बोलोगे दोस्तों कि फाइव फोर्टी नाइन में हमें सैंडिस्क का मिल रहा है अल्ट्रा, तो यहाँ पे आप सिर्फ क्यों बोल रहे हो प्राइस में जबकि ये नौ सौ का है। तो यहाँ पे जो फीचर्स प्रोवाइड करा रहा है ना वो सारे ही लेटेस्ट फीचर्स हैं। और इस वाले के साथ में आप फोर के रिकॉर्डिंग एकदम मक्खन तरह कर पाएंगे। तो four K sixty F P S drone के लिए भी, D S L R के लिए भी और आपके स्मार्टफोन के लिए भी one of the most value for money और बेस्ट memory card ये वाला निकल के आ जाएगा। सेकंड नंबर पे Sandisk Extreme, इसका लिंक भी मैं आपको आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। नंबर वन पे दोस्तों यहाँ पे निकल के आ रहा है, जो कि मैंने जस्ट अभी परचेस करा है, मैंने इसको टेस्ट करने के लिए परचेस करा, सैमसंग का ईवो प्लस memory card. अब इस वाले के साथ में सैमसंग प्रॉमिस करता है one thirty M B per second की स्पीड, जो कि कम निकल के आ रही है एज कंपेयर टू सैंडिस्क की जो एक्सट्रीम memory card की सीरीज है one sixty M B per second है उसकी। लेकिन यहाँ पे सिर्फ ट्वेंटी थ्री सेकंड्स के अंदर फिनिश कर दिया अपना टास्क। इस वाले को आप कंपेयर कर सकते हैं सैंडिस्क के अल्ट्रा से, लेकिन अल्ट्रा ने यहाँ पे थर्टी सेकंड लगाए, इस वाले ने वहीं पे ट्वेंटी थ्री सेकंड्स के अंदर खत्म कर दिया। क्लास टेन निकल के आ रहा है। अब इस वाले में ना यहाँ पे एक हैक है, अगर आप सिक्सटी फोर जी बी वाला लेते हो तो आपको स्लो मिलेगा, because वहां पे आपको we ten मिलेगा instead of V thirty on the one twenty eight G B, A one मिलेगा instead of A two on the one twenty eight G B, U H S one one मिलेगा instead of U H S one three on one twenty eight G B. और यहाँ पे दोस्तों प्राइस डिफरेंस ज़्यादा कुछ निकल के आ नहीं रहा है। सिक्सटी फोर जी बी आपको अवेलेबल मिलेगा सिक्स फोर्टी नाइन में और वन ट्वेंटी एट मिलेगा वन वन फोर नाइन में। ये करंट प्राइस है जो कि आज की डेट में मैं बता रहा हूँ आपको अगस्त चल रहा है अभी, नाइनटीन अगस्त है आज ट्वेंटी ट्वेंटी टू। तो ये वाला दोस्तों one twenty eight G B ही लीजिएगा, इसीलिए मैंने एक लौता ये वाला memory card रखा है जो कि one twenty eight G B के साथ में आ रहा है। ऑलरेडी सारे ही memory card जो कि मैंने इंक्लूड करे हैं वो sixty four G B include करें फॉर अ फेयर कंपैरिजन। दोस्तों ये थे सारे ही टॉप सेलिंग memory cards. और इस वाले के साथ दोस्तों बाय the way अगर आपका क्वेश्चन हो तो यहाँ पे फोर के आप मक्खन की तरह रिकॉर्ड कर सकते हैं विदाउट एनी इशू। अगर आप वन ट्वेंटी एट जीबी लेते हैं, सिक्सटी फोर लेते हैं तो आप फुल एच डी तक ही एक्सपेक्ट करिएगा। यहाँ पे दोस्तों ये वाला ड्रोन के साथ में भी यूज हो सकता है, D S L R के साथ में भी यूज हो सकता है। और इसके अलावा भी दोस्तों तमाम बथेरे memory cards आते हैं। फॉर एग्जांपल सैंडिस्क की सिलेक्ट सीरीज आ जाती है यहाँ पे, नाइटेंडो स्विच अगर आपके पास है, अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं कंसोल में तो आपकी अलग सीरीज आ जाती है नाइटेंडो स्विच वाली, सैमसंग में भी और सैंडिस्क में भी। अब यहाँ पे अगर आपका डाउट हो दोस्तों कि मैंने यहाँ पे एच पी जैसे ब्रांड्स क्यों नहीं इंक्लूड करे, किंगस्टन जैसे ब्रांड्स क्यों नहीं इंक्लूड करे, because यहाँ पे जो सैमसंग और सैंडिस्क है वो लीडर है यहाँ पे स्टोरेज सॉल्यूशंस में, जहाँ पे सैंडिस्क डब्ल्यू डी का पार्ट है और सैमसंग दोस्तों आपको पता ही होगा, इवन जो मैकबुक्स हैं उनके अंदर भी फास्टेस्ट सैमसंग की एस एस डीज होती है, इतनी ज़्यादा फास्ट और रिलायबल कंपनी है सैमसंग। तो यहाँ पे सैंडिस्क और सैमसंग को आप ट्रस्ट कर सकते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू और ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। और इसी के साथ दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद है, आप आगे भी इसी टाइप की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। और फिर मैं आपसे मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में।